भारत और श्रीलंका के बीच तीन मैचों की T20 सीरीज का पहला मुकाबला बीते शनिवार 27 जुलाई को खेला गया। मुकाबले में टीम इंडिया ने 43 रनों से जीत हासिल की। इस मैच में भारतिय कप्तान सूर्य कुमार यादव की तरफ से धुआधार बैटिंग देखने को मिली। इस धुआधार बैटिंग के साथ सूर्या ने इतिहास रचते हुए दिगगज विराट कोहली को पीछे छोड़ दिया। किन कोहली को पचार कर सूर्या T20 इंटोनेशनल के नए डौन बन गए। बता दे कि श्रीलंका के खिलाफ पहले मुकाबले में भारतिय कप्तान सूर्य कुमार यादव ने 26 गेंदों में 8 चोके और 2 चकों की मदद से 58 रनों की पारी खेली। इस शांदार पारी के लिए सूर्या को Player of the Match के खिताब से नवाजा गया। ये T20 इंटोनेशनल में उनका 16 वा Player of the Match का खिताब रहा। T20 इंटोनेशनल में विराट कोहली ने भी 16 Player of the Match के खिताब जीते। खिताब जीतने के लिहाज से तो सूर्या ने किंग कोहली की बराबरी की है, लेकिन मैचों के हिसाब से सूर्या ने कोहली को पीछे छोड़ दिया है। विराट कोहली ने 125 मैचों में 16 Player of the Match के खिताब अपने नाम किये हैं, जबकि सूर्या ने सिर्फ 79 मैचों में ही 16 Player of the Match के अवार्ड जीत लिये हैं।